अगर आप Vi vodafone Idea SIM use करते हैं और vi network problem या vi internet not working या फिर vi net slow problem से परेशान हैं और जानना चाहते हैं vi internet speed कैसे fast करें, उसके लिए आपको 100% वर्किंग vi APN settings बताऊंगा, जिसको अपने फ़ोन पे सेट करने के बाद में आपका vi network problem solution हो जाएगा और vi net speed बढ़ जाएगी, vi internet speed fast हो जाएगी। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। सबसे पहले हम मोबाइल सेटिंग्स में चले जाएंगे, फिर SIM card and mobile data में जाकर vi vodafone Idea SIM select कर लेंगे। फिर एक्सेस पॉइंट नेम्स के ऑप्शन को ओपन करके सिलेक्टेड APN देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले right hand side three dots पे क्लिक करके रीसेट एक्सेस पॉइंट या फिर अपने फ़ोन के हिसाब से रीसेट APN का ऑप्शन क्लिक कर लेना। फिर right hand side plus icon पे क्लिक करके या फिर अपने फ़ोन के हिसाब से क्रिएट न्यू APN का ऑप्शन कर लेना। फिर आपको कुछ ऐसा एम्प्टी फॉर्म देखने को मिलेगा। तो अब मैं जो वैल्यूज़ बताता हूँ उसको एकदम ध्यान से सेम टू सेम लिख लेना। नेम के अंदर आपको लिख लेना है vi GigaNet Max। Name में आपको लिख लेना है vi GigaNet Max। Vi का V capital, GigaNet का G capital, net का N capital और मैक्स का M capital. सो नेम में आपको लिख लेना है vi GigaNet Max। सब कुछ सेम टू सेम लिख लेना ध्यान से। फिर APN के अंदर आपको लिख लेना है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, सब कुछ स्मॉल में और एक साथ। तो APN के अंदर आपको लिख लेना है डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। फिर प्रॉक्सी को नॉट सेट रहने दो, पोर्ट को भी नॉट सेट छोड़ दो और यूज़र नेम के अंदर आपको जाकर लिख लेना है speed bot dot giganet max. User name में आपको लिख लेना है speed bot dot giganet max. Speed का एस कैपिटल, बॉट का बी कैपिटल, गीगानेट का जी कैपिटल, net का एन कैपिटल और मैक्स का एम कैपिटल। सो यूज़र नेम में आपको लिख लेना है speed bot dot giganet max. Same to same लिख लेना ध्यान से। फिर पासवर्ड को नॉट सेट रहने दो और सर्वर के अंदर आपको जाकर लिख लेना है W W W dot my V I dot in. Server में आपको लिख लेना है W W W dot my V I dot in. सब कुछ स्मॉल में और एक साथ। सर्वर के अंदर W W W dot my V I dot in लिख लेना। फिर एम एम एस सी को नॉट सेट रहने दो और एम एम एस प्रॉक्सी और एम एम एस पोर्ट को भी नॉट सेट छोड़ दो। एम सी सी और एम एन सी आपके एरिया वाइज अलग वैल्यूज़ होती है, जो है वही रखना, बिल्कुल भी छेड़छाड़ी मत करना।
फिर ऑथेंटिकेशन टाइप के अंदर fourth option P A P PEP और C H A P CHAP select कर लो। और फ्रेंड्स APN टाइप के अंदर आपको लिख लेना है D E F A U L T default, सब कुछ स्मॉल में और एक साथ। APN टाइप के अंदर आपको लिख लेना है डिफ़ॉल्ट, ध्यान से। फिर APN प्रोटोकॉल के अंदर third option I P V four slash I P V six select कर लो। APN रोमिंग प्रोटोकॉल के अंदर भी third option I P V four slash I P V six select कर लो। और फ्रेंड्स बियरर के अंदर अनस्पेसिफाइड पर टिक होगा, उसको हटाकर L T E, H S U P A, H S D P A, U M T S, E D G E और जी पी आर एस को सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपके फ़ोन में इतने सारे बियरर नहीं है या फिर सिलेक्ट नहीं हो पाता, कोई भी एक ही सिलेक्ट हो पाता है, उस केस में सिर्फ और सिर्फ एल टी ई को सिलेक्ट कर लेना है। बाकी सब लोग इन सभी बियरर को सिलेक्ट करो और अपने APN को सेव कर लो। फिर फ्रेंड्स उसको कैसे सिलेक्ट करना है वो आपको बताता हूँ। तो आपका जो भी सिलेक्टेड APN है डिफ़ॉल्ट वाला, उसको क्लिक करो और अपने फ़ोन के हिसाब से ऑप्शन चुनकर डिलीट कर दो। फिर हमने जो अभी APN बनाया vi GigaNet Max, उस पर सिलेक्शन आ जाएगा। और अब आप अपना internet यूज़ करके देखो और मुझे कमेंट करके बताओ कि कैसा चल रहा है।